How you all स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Examwala247 के अंदर। गाइस आज हम पढ़ने वाले हैं राजस्थान के प्रमुख कला व संगीत संस्थान। बहुत रेयरली ये टॉपिक आपको यूट्यूब पर देखने को मिलता है। इससे संबंधित सामग्री बहुत कम है, तो मैं कंसाइज रूप में सामग्री आपके सामने लेके आया हूँ। आई होप आपको अच्छा लगेगा वीडियो, आपके जो नॉलेज है उसमें इजाफा होगा और आप एग्ज़ाम में बेहतर परफॉर्म कर पाएंगे ये टॉपिक पढ़ के। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आता है भारतीय लोक कला मंडल। अनगिनत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। भारतीय लोक कला मंदिर स्लैश भारतीय लोक कला मंडल, दोनों नाम है इसके। ये स्थित है उदयपुर के अंदर, है ना। देवीलाल सामर ने इसकी स्थापना की। देवीलाल सामर को पद्मश्री मिल चुका है। और इसमें लोक संस्कृति संग्रहालय भी है। क्या है? लोक संस्कृति संग्रहालय, ठीक है। कठपुतली संग्रहालय भी है इसमें। ओके, फिर देखो, फिर आती है राजस्थान संगीत नाटक अकादमी। संगीत नाटक देखो, अब ये खुला कब? राजस्थान लोक कला मंडल कब खुला? उन्नीस सौ बावन में, जब प्रथम बार आम चुनाव हुए थे तब क्या खुला था? राजस्थान लोक कला मंडल खुला था। उसके बाद राजस्थान संगीत नाटक अकादमी। देखो, संगीत मतलब म्यूजिक भी होगा और डांस भी होगा। डांस और म्यूजिक दोनों जगह होंगे, वो कहाँ होंगे? जोधपुर में होंगे। अगर सिर्फ क्या है, सिर्फ संगीत सुनना है आपको, वो संगीत सुनो आप जयपुर के अंदर है, ये देखो जयपुर। लेकिन संगीत और नाटक दोनों चाहिए, वो कहाँ मिलेगा आपको? जोधपुर में मिलेगा। ठीक है, तो ये कब हुई? उन्नीस सौ सत्तावन में। संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब हुई? सत्तावन में। ओके, चलो आगे। राजस्थान संगीत संस्थान, ये है जयपुर के अंदर। ये कब है? जयपुर के अंदर। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचास में, जब हमारा संविधान लागू हुआ था। जयपुर के अंदर ही स्थित है। ठीक है, क्वेश्चन इतनी, इतना ही आता है कि ये संस्थान कहाँ स्थित है, और अगर इससे ज़्यादा क्वेश्चन आए तो आएगा तो आएगा कि इसका सन क्या है, किस सन में एस्टेब्लिश हुआ ये। ठीक है, फिर है कत्थक केंद्र। कत्थक केंद्र भी जयपुर के अंदर है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अठहत्तर में। कब हुई थी? उन्नीस सौ अठहत्तर में। देखो तो कैसे याद रख सकते हो, कत्थक सीखने में भैया सात आठ साल के जब बच्चा होता है तभी उसको कत्थक सिखाना पड़ता है, तब जाके वो सीख पाता है। तो सात आठ की उम्र में ही कत्थक सीखने भेजना पड़ता है। जयपुर घराना के प्रवर्तक कौन थे? भानुजी महाराज। ठीक है, फिर आगे देखते हैं। पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र। पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र ये भी उदयपुर में है और इसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ छियासी में, है ना, छियासी एट्टी सिक्स। ठीक है, पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र ये क्या करता है? ये देश में लुप्त हो रही कला को बढ़ावा देने का कार्य करता है, है ना। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मानव संसाधन मंत्रालय द्वारा उसके द्वारा स्थापित किया गया है। ओके, तो पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र, भारतीय लोक कला मंडल, ये सब क्या है? उदयपुर के अंदर है। ठीक है, फिर आता है जवाहर कला केंद्र। जवाहर कला केंद्र स्थित है जयपुर के अंदर। ओके, और इसमें क्या है, इसका जो वास्तुकार था वो था चार्ल्स कोरिया। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है। इसकी स्थापना को भी कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी आज से तीस साल पहले, अभी अपन दो हज़ार तेईस में, तो उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, लुप्त हो रही कला को बढ़ावा देना इसका मेन काम है।
फिर है रविंद्र रंगमंच, ये कब है? ये है सिक्सटी थ्री में, जयपुर में स्टार्ट हुआ ये सिक्सटी थ्री रामनिवास बाग में। ओके, तो ये हमारे ये है, अगले पेज की तरफ हम चलते हैं। फिर आता है रूपायन संस्थान बोरुंदा, ये जोधपुर में था। इसके निर्देशक है कोमल कोठारी और विजय दान देथा जी, जिन्होंने अलेखू हिटलर, तेड़ो राव कई सारी ऐसी रचनाएं लिखी है। बिज्जी के नाम से प्रसिद्ध थे और रूपायन संस्थान का हेडक्वार्टर जोधपुर में है। फिर आता है Rajasthan school of art and craft, जिसका पहले नाम था मदरसा हुनेरी, जिसको इस्टेब्लिश किया था राम सिंह सेकंड ने। ठीक है, कब किया था ये? एस्टेब्लिश किया था उन्नीस सौ छियासठ, सॉरी अठारह सौ छियासठ में जयपुर में। ठीक है, चलो ये पूछा जा सकेगा क्वेश्चन कई बार। अन्य संस्थाएं देखो और, राजस्थान साहित्य अकादमी लिटरेचर अकेडमी, ये क्या है? ये है उदयपुर में। ठीक है, ये एक पत्रिका निकालती है जिसका नाम है मधुमती। पत्रिका कौन से निकालती है? Madhumati. Komal Kothari life time achievement award देती है ये, और 2023 का Komal Kothari life time achievement award मिला है दिलीप भट्ट को। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। मीरा पुरस्कार भी देती है ये, मीरा पुरस्कार भी मिला है अभी रति रति सक्सेना को। ठीक है, फिर आ गया राजस्थान संस्कृत अकादमी। राजस्थान संस्कृत अकादमी स्थित है जयपुर के अंदर और इस इसकी स्थापना हुई थी 1980 के अंदर। सर्वोच्च पुरस्कार है इसका माध्य पुरस्कार, माघ पुरस्कार, जो प्रमोद व्यास को दिया गया। संस्कृत को पॉपुलर बनाने का काम है इसका। दो पत्रिकाएं निकालती है, एक है स्वर मंगला, एक है स्वर माला। ये भी पूछा जा सकता है, अगर एक्सट्रीम लेवल पर वो गया तो डीप भी पूछा जा सकता है। फिर आती है राजस्थान ब्रजभाषा अकादमी। ये ब्रजभाषा अकादमी भी क्या है भैया? जयपुर के अंदर है। ठीक है, पत्रिका है इसकी ब्रज शतदल। फिर राजस्थान उर्दू अकादमी, ये भी क्या है? जयपुर में स्थित है, सेवेंटी नाइन में स्थापना हुई थी। इसकी पत्रिका है नखलिस्तान। क्या है? नखलिस्तान। फिर आगे आता है राजस्थान सिंधी अकादमी। राजस्थान सिंधी अकादमी क्या है? ये अकादमी है जयपुर के अंदर और इसकी पत्रिका है रिहान, है ना, रिहान। फिर राजस्थान राज्य अभिलेखागार, मतलब जो आर्काइव्स हैं जिसमें पुराने दस्तावेज हैं, वो है बीकानेर के अंदर। क्या है भैया? बीकानेर में, और इसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ पचपन के अंदर। ठीक है, मुख्य काम क्या है इसका? इतिहास को सुरक्षित रखना, यही काम होता है, पुरानी किताबों का काम यही होता है ना। फिर आज आती है राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी, ये स्थित है जयपुर के अंदर और 1969 में इसकी स्थापना हुई थी, आप देख सकते हैं। ठीक है, पाठ्य पुस्तक का प्रकाशन करती है ये, हिंदी साहित्य को उन्नत बनाने का कार्य करती है, ये सारे काम इसके हैं। फिर आती है राजस्थान भाषा साहित्य व संस्कृत अकादमी। ये तीन जगह है ना, मतलब तीन चीज़ें, ये आएगी बीकानेर के अंदर और 1933 के अंदर ही एस्टेब्लिश हुई। सर्वोच्च अवार्ड कौन सा है इसका? सर्वोच्च अवार्ड है सूर्यमल मीसण अवार्ड।
पत्रिका इसकी जागती जोत। तो जागती जोत पत्रिका का क्वेश्चन आ चुका है कि पूछा था कि जागती जोत पत्रिका कहाँ से निकाली जाती है, तो बीकानेर से है, राजस्थान भाषा साहित्य और संस्कृत अकादमी द्वारा। फिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अरबी फारसी शोध संस्थान, ये कहाँ है? ये भैया टोंक के अंदर, ये 87 के अंदर खुला और फारसी भाषा को बढ़ावा देना इसका काम है। इसका पूर्व नाम है कसर इल्म, ठीक है, इल्म का मतलब होता है जानकारी। फिर आते राजस्थानी पंजाबी भाषा अकादमी, तो गंगानगर जो है वो पंजाब से सटा हुआ हमारा जिला है, तो वहाँ पर पंजाबी भाषा अकादमी खोली गई है, ठीक है, ध्यान रखना। फिर आती है राजस्थान प्राच्य विद्या संस्थान, ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट, इंग्लिश में इसका नाम है। एक बार क्या हुआ कि प्राच्य विद्या जनरली हर एग्जाम में हिंदी में पूछते हैं, तो एग्जामिनर ने थोड़ा सा दिमाग लगा के उसको ऐसा पूछ लिया कि ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट क्या है, तो बच्चे हिल गए क्योंकि सब हिंदी में पढ़ते हैं, तो वो हिल गए थे, उनको समझ नहीं आया कि क्या पूछ रहा है ये, तो गलत हो गया कहीं होगा। तो आंसर क्या होगा इसका? जोधपुर। फिर आएगा गुरु नानक संस्थान, ये भी जयपुर में है 1969। ललित कला अकादमी का है जयपुर में उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है। फिर देखो श्री रामचरण प्राच्य विद्यापीठ व संग्रहालय जयपुर के अंदर है। राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की बात की जाए तो हिंदी ग्रंथ अकादमी जयपुर में स्टार्ट की गई और ये एक्चुअली स्टार्ट की गई थी जयपुर के अंदर। फिर बताओ राजस्थान प्रचारिणी सभा, राजस्थान प्रचारिणी सभा भी जयपुर में है और इसकी पत्रिका निकालती है मरुवाणी। पंडित झाबरमल शर्मा शोध संस्थान, ये भी जयपुर में है, सन 2000 में इसकी स्थापना की गई। अंबेडकर पीठ, ये मुंडला में है जयपुर के अंदर। फिर राजस्थानी ज्ञानपीठ संस्थान, ये बीकानेर में है, इसकी पत्रिका है राजस्थानी गंगा। ये उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, शुरू के स्टार्ट वाले इंपॉर्टेंट ज़्यादा थे। फिर लोक संस्कृति नगर श्री शोध संस्थान, ये है भैया सुबोध कुमार, इसकी स्थापना की थी, चूरू के अंदर स्थित है, लोक संस्कृति नगर श्री शोध संस्थान, ठीक है। फिर आता है राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान, ये भी जोधपुर के अंदर अपन ने देख लिया ऑलरेडी। राजस्थानी शोध संस्थान, राजस्थानी पर शोध, एक्चुअली बेसिकली राजस्थानी का जो ओरिजिन है वो मारवाड़ से माना जाता है, तो जोधपुर से माना जाएगा, तो राजस्थानी शोध संस्थान का है जोधपुर में। जगदीश सिंह गहलोत शोध संस्थान, ये भी जोधपुर में। भादरिया लाइब्रेरी पोखरण जैसलमेर में है, एशिया की सबसे बड़ी प्राइवेट लाइब्रेरी है ये, ओके। फिर जैन विश्व भारती संस्थान लाडलू, स्थापना करी थी इसकी आचार्य तुलसी ने, और तुलसी प्रज्ञा कहा जाता है, पत्रिका है तुलसी प्रज्ञा। अणुव्रत आंदोलन चलाया था उन्होंने 1949 में। फिर राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल का है जयपुर के अंदर है, 2003 में स्थापना हुई। राजस्थान मदरसा बोर्ड का है जयपुर में 2003 में स्थापना हुई। बी एम बिरला तारामंडल का है जयपुर में है। भवानी नाट्यशाला झालावाड़ के अंदर है, 1921 में स्थापना हुई। राष्ट्रीय कला मंडल का है जोधपुर में है। राजस्थानी शोध संस्थान जोधपुर में है। एकलव्य नाट्यशाला ब्यावर, ध्यान रखना जो अलग से हैं यूनिक से हैं वो पूछे जा सकते हैं। कुतुब खाना का है अलवर में, विनय सिंह ने एस्टेब्लिश करवाया।
राजस्थानी भाषा बाल साहित्य प्रकाशन का है लक्ष्मणगढ़ में, सीकर में। पत्रिका है इनकी पणिहारी। ओके, फिर देखो वैदिक यंत्रालय छापाखाना अजमेर में है, 2021 में आर एस में क्वेश्चन आ गया था। मीराबाई अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स का है, जोधपुर में है। प्राविधिक शिक्षा निदेशालय का है, जोधपुर में है। माणिक्यलाल आदिम जाति संस्थान का है, उदयपुर में है। ठीक है, तो ये हमारे सारे संस्थान क्लियर होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल, और भी कई सारी वीडियोस पड़ी है, आप देखिए उन्हें जाकर, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। ठीक है, तो इसी प्रकार बने रहिए हमारे साथ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारा उत्साहवर्धन कीजिए। धन्यवाद।